नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपनी YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, इस वीडियो में अपन देखने वाले जो आज आपके 14 दिसंबर को SSC Delhi police constable का Second Shift में एग्जाम हुआ है, तो इस शिफ्ट में पूछे गए जीके प्लस कंप्यूटर के जो भी क्वेश्चन है वो अपन एक्स्ट्रा फैक्ट सहित कवर करेंगे। सभी क्वेश्चन हंड्रेड परसेंटेज रियल और ऑथेंटिक है, तो इस बात पर लाइक करते हुए वीडियो को कंटिन्यू कीजिए। इसकी pdf file आपको जल्दी हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना। वीडियो कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं, अब SSC Stenographer exam की तैयारी करना हुआ और भी आसान, क्योंकि अनअकैडमी आपके लिए लेके आया है एसएससी स्टेनो के लिए स्पेशल फ्री मॉक टेस्ट, जो कि Rani Singh मैम के द्वारा ये फाइनल इंग्लिश का रिवीजन मॉक टेस्ट रहेगा स्टेनोग्राफर स्पेशल, और ये कंडक्ट होने वाला है 19 दिसंबर को। तो आप ज़रूर अटेम्प्ट करना, 8 पीएम पर बिल्कुल फ्री है। फ्री अटेम्प्ट करने के लिए आपको सबसे पहले एनरोल करना होगा, जहां पर आप TTGK कूपन कोड अप्लाई कर देना, फ्रीली एनरोल हो जाएगा। और 8 पीएम पर ये 19 दिसंबर को आप मॉक टेस्ट दे सकते हो अनअकैडमी पर, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी एनरोलमेंट करने की। और इसका एनालिसिस है वो 20 दिसंबर को Rani Singh मैम के द्वारा कराया जाएगा, वो भी फ्री है, तो वो भी देख सकते हो आप। तो ये ज़रूर अटेम्प्ट करना। और जो भी कैंडिडेट अनअकैडमी पर न्यू है वो TTGK कूपन कोड की सहायता से प्लस सब्सक्रिप्शन पर 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी ले सकते हैं, तो इनका ज़रूर लाभ उठाइएगा। तो चलिए कंटिन्यू कर लेते हैं। और इन सभी कैंडिडेट का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने ये सभी रियल क्वेश्चन है वो टेलीग्राम पर सेंड किए हैं। तो आप भी अपने शिफ्ट में, जैसे कि अभी रेलवे के एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं, तो रेलवे के एग्जाम के सभी शिफ्ट का मैं रियल और ऑथेंटिक सवाल बताऊंगा। तो अभी तक जिन भी कैंडिडेट ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी हिट कर देना, ताकि जो भी वीडियो है आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो बहुत बहुत धन्यवाद इन सभी कैंडिडेट का जिन्होंने टेलीग्राम पर रियल सवाल सेंड किए। तो चलिए कंटिन्यू कर लेते हैं। आज 14 दिसंबर को जो Second Shift के सवाल पूछे गए हैं जीके के, काफ़ी टफ सवाल पूछे गए हैं, तो यहाँ पर सवाल भी कम मिले हैं, लेकिन जो भी सवाल है वो रियल है। पहला सवाल देखिए, बैटल ऑफ अलीवाल है ये कब हुआ है? तो बैटल ऑफ अलीवाल है ये हुआ है दोस्तों 28 जनवरी 1846 को हुआ है। अलीवाल का युद्ध हुआ है जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी और सिख एम्पायर के मध्य हुआ था। और ईस्ट इंडिया कंपनी यानी ब्रिटिश की तरफ से जो नेतृत्व कर रहे थे वो सर हैरी स्मिथ हैं, और सिख की तरफ से जो सिख एम्पायर की तरफ से नेतृत्व किया जा रहा था वो किया जाता था रणजीत सिंह मजीठिया। अगला सवाल देखिए दोस्तों, इंडियन शेयर मार्केट एनएसई जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है जिसमें निफ्टी इंडेक्स रहता है, जो टॉप 50 कंपनीज हैं उनमें जो भी हलचल होगी वो निफ्टी आपको बता देगा। तो निफ्टी इंडेक्स है वो प्रथम बार कब 5000 का आंकड़ा पार किया था, ये आपको पूछा गया है। निफ्टी का अभी फिलहाल जो इंडेक्स चल रहा है वो लगभग 13,000 के आसपास है, और 2007 में, सितंबर 2007 में निफ्टी ने सबसे पहले 5000 का आंकड़ा है वो टच किया था, और 10,000 का आंकड़ा है वो 10 साल बाद 2017 में पार किया है। कमेंट करके बताना एग्जैक्ट ये सवाल था या फिर किसी अन्य इंडेक्स का पूछा गया था, जैसे कि बीएसई का इंडेक्स कौन सा है शेयर मार्केट में, जो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है उसका है सेंसेक्स, जो टॉप 30 कंपनी का है, और निफ्टी है टॉप 50 कंपनी का, ये भी आपको याद में रखना। अगला सवाल देखिएगा, किस अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी ने अगस्त 2020 में क्रिकेट से संन्यास लिया है? तो अगस्त 15 अगस्त 2020 को दो क्रिकेटर सुरेश रैना और एम एस धोनी ने क्रिकेट, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है, जहां पर ऑप्शन सुरेश रैना था, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। विश्व बैडमिंटन संघ के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं, जो 22 अप्रैल 2020 को भारतीय महिला बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु को आईएम बैडमिंटन अभियान का एम्बेसडर है वो नामित किया गया है। सवाल था कि आईएम बैडमिंटन अभियान जो कि विश्व बैडमिंटन संघ का अभियान है उसके एम्बेसडर नामित किया गया है पीवी सिंधु को। नेक्स्ट यहाँ पर प्रथम संविधान संशोधन कब हुआ था, सभी को पता है उन्नीस सौ इक्यावन को हुआ था, जिसमें एक तो आपकी नौवीं अनुसूची को ऐड किया गया था, साथ ही साथ यहाँ पर भाषण एवं अभिव्यक्ति के मूल अधिकारों पर उसमें उचित प्रतिबंध की भी व्यवस्था की गई थी। तो प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन को हुआ था। राज्यों का गठन किस अनुच्छेद में वर्णित है, तो यह आर्टिकल तीन है, जिसमें भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन में नए राज्यों के गठन की शक्तियां संसद को दी गई हैं। जैसे कि एक राज्य से अलग हो रहा है दूसरा राज्य, या फिर दो एक से अधिक राज्यों की एक अलग राज्य बना दिया जा रहा है उनके क्षेत्र से, तो ये आर्टिकल तीन हो जाएगा। आर्टिकल दो में क्या है, नए राज्यों का प्रवेश और स्थापना किसी दूसरे देश से जो राज्य है भारत में शामिल हो रहा है, जैसे गोवा हुआ था, तो आर्टिकल दो के तहत उसमें प्रवेश होगा और स्थापना होगी। और तीन में जो नए राज्य का निर्माण होगा सेम भारत के जो क्षेत्रफल है उनमें से ही किन्हीं दो राज्यों से या फिर एक ही राज्य से अलग हो रहा है, वो आर्टिकल तीन है। या फिर ये सवाल एग्जैक्ट पूछा गया राज्यों का निर्माण, सीमाओं या नामों में परिवर्तन, तो अनुच्छेद तीन करेक्ट था आपके। अनुच्छेद एक में संघ का नाम और राज्य क्षेत्र का वर्णन है। फीफा वर्ल्ड कप वो सवाल पूछा गया, फीफा वर्ल्ड कप 2020 है वो कहाँ पर, सॉरी 2022 कहाँ पर होने वाला है, तो फीफा फुटबॉल वर्ल्ड कप 2022 है ये आपके कतर में होगा। नेक्स्ट आपके 2026 फीफा वर्ल्ड कप है वो कनाडा, मैक्सिको और यूनाइटेड स्टेट में होने वाला है। बात करूं मैं इससे पहले 2018 का फीफा वर्ल्ड कप तो ये रसिया में हुआ है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन है रजिया सुल्तान कौन से किले में कैद की गई थी, तो रजिया सुल्तान है ये किला मुबारक जो कि पंजाब के भटिंडा में स्थित है, वहां पर रजिया सुल्तान है वो कैद की गई थी। और रजिया सुल्तान के प्रेमी याकूत को मारकर उसे इस किले में उसके गवर्नर अल्तुनिया ने बारह सौ उनतालीस में कैद किया था। तो अल्तुनिया ने उन्हें कैद किया था, तो भटिंडा के शासक थे, उनके मध्य युद्ध हुआ था और बाद में उन्होंने कैद कर दिया था उनके प्रेमी याकूत को मारकर रजिया सुल्तान को किला मुबारक में कैद किया था। अगला सवाल, मक्का का समर्थन मूल्य जो मेज मक्का है कौन है, उसका न्यूनतम मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो कि प्रत्येक शिफ्ट में पूछा जा रहा है और मैंने एक्स्ट्रा फैक्ट में भी बताया था, इसमें ये पूछ लिया है कि विपणन वर्ष 2020-21 में कितने रुपए की वृद्धि हुई है प्रीवियस वर्ष से, तो यहाँ पर नब्बे रुपये की वृद्धि हुई है पहले से अट्ठारह सौ सत्रह सौ साठ था तो सत्रह अट्ठारह सौ पचास हो गया है, तो ये नब्बे रुपये के यहाँ पर इंक्रीमेंट हुआ है। सेव एज की शॉर्टकट की है तो फंक्शन की एफ ट्वेल्व हो जाएगी। नेक्स्ट वन देखिए, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के अंतर्गत गर्भवती महिलाओं को कितने रुपए की आर्थिक सहायता दी जा रही है, तो गर्भवती और स्तनपान कराने वाली माताओं को पहले जीवित जन्म लेने के, जन्म लेने वालों के बच्चों के लिए छः हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता मिल रही है। गर्भवती महिलाओं को मात-, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के तहत।
और गर्भावस्था सहायता योजना की शुरुआत है, ये इसका अन्य नाम है प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना का गर्भावस्था सहायता योजना, इसकी शुरुआत हुई थी एक जनवरी 2017 को। नेक्स्ट वन, एग्जैक्ट ये क्या सवाल था आप कमेंट करके बताना। स्टूडेंट ने जो बताया कि समंदर के नीचे की दुनिया यानी पानी के अंदर को जो जाने के लिए एक मिशन चलाया गया था उसका नाम पूछा था। एग्जैक्ट सवाल आप कमेंट करके बता देना। राजभाषा हिंदी किस अनुच्छेद में उल्लेखित है? तो आर्टिकल 343 है, जो संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, ये आर्टिकल 343 बताता है। और संविधान में अनुच्छेद 343 से लेकर 351 तक राजभाषा के संबंध में व्यवस्था की गई है। ये सभी आर्टिकल राजभाषा से रिलेटेड हैं। संविधान सभा ने 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को भारत की राजभाषा स्वीकारा था, इसलिए आपको पता होना चाहिए 14 ये आपकी सितंबर है। प्रतिवर्ष हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है 14 सितंबर को, क्योंकि इसी दिन उन्नीस सौ उनचास को राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया आर्टिकल 343 के तहत। डब्ल्यू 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 की खोज कब हुई? तो उन्नीस सौ नवासी में। किनके द्वारा? तो टिम बर्नर्स ली के द्वारा। अगला सवाल, एक ये एग्जैक्ट सवाल देखिए, टापू बता रहे हैं, बहुत से स्टूडेंट यही सवाल बताए हैं कि टापू नृत्य है, टापू डांस है, टप्पू कह सकते हो, टापू नृत्य ये किस राज्य से संबंधित है? काफ़ी टफ सवाल पूछे गए, आप कमेंट करके बता देना जिन भी कैंडिडेट को पता है। टापू नृत्य मेरे को तो नहीं मिला। अगला सवाल देखिए, संविधान सभा के द्वारा ड्राफ्टिंग कमेटी कब गठित हुई है? तो 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जो संविधान सभा है उनके द्वारा जो प्रारूप समिति है, ड्राफ्टिंग कमेटी है, उसका गठन किया गया था। किसकी अध्यक्षता में? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की अध्यक्षता में। और इन्होंने संविधान का मसौदा ये पूरा तैयार कर दिया था, संविधान है बनकर 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला जो सोनपुर में लगता है वो कहाँ पड़ता है? तो सोनपुर मेला है ये बिहार में है। तो बिहार के सोनपुर में हर साल कार्तिक पूर्णिमा में लगता है एशिया का सबसे बड़ा पशु मेला गंडक नदी के किनारे। इनमें से क्या तने से प्राप्त होता है, कौन सा हर्ब है वो तने से प्राप्त होता है? ये ऑप्शन थे, धनिया करेक्ट हो जाएगा, कोरिएंडर। नेक्स्ट वन देखिए, the legend of Lakshmi Prasad पुस्तक के ऑथर कौन है? बुक से दो सवाल थे, the legend of Lakshmi Prasad का पूछा है तो ये ट्विंकल खन्ना की पुस्तक है। नेक्स्ट वन यहाँ पर एक एग्जैक्ट सवाल क्या था आप बता देना। स्टूडेंट ने बताया कि दियांग और लोहित नदी कहाँ पर बहती हैं, ऐसा कुछ एग्जैक्ट सवाल नहीं बता पा रहे हैं। तो मैं बात करूँ तो ये अरुणाचल प्रदेश में ब्रह्मपुत्र दिहांग के नाम से जाना जाता है, आपको पता होना चाहिए। और दिबांग नदी है, दिबांग और लोहित, दिबांग अलग है, दिहांग है ये ब्रह्मपुत्र को अरुणाचल प्रदेश में कहते हैं। दिबांग नदी भी लोहित नदी दोनों ही ब्रह्मपुत्र नदी के ट्राइब्यूटरी है, उपनदी है जो भारत के असम और अरुणाचल प्रदेश राज्यों में बहती हैं। और ये जो डिब्रू सैखोवा राष्ट्रीय उद्यान से उत्तर दिबांग नदी की बात कर रहा हूँ, ये सदिया के पास लोहित नदी में विलय हो जाती है। अगला सवाल, उर्का उत्सव कहाँ मनाया जाता है? सभी सवाल काफ़ी टफ सवाल पूछे गए हैं। उर्का उत्सव की बात करें तो ये असम में 13 जनवरी से माघ यानी भोगाली बिहू की पूर्व संध्या पर उर्का उत्सव मनाया जाता है असम राज्य में। 2008 में किसी यूनेस्को की अमूर्त विरासत सूची में शामिल किया गया है? तो 2008 में रामलीला को किया गया था, वैदिक जप को किया गया था, कुटियाट्टम को किया गया था। ऑप्शन में जो भी था करेक्ट करना था। कालबेलिया और छऊ नृत्य को 2010 में, बौद्ध जप को 2012 में। टोटल आपको पता होना चाहिए यूनेस्को अमूर्त विरासत लिस्ट में 13, ये टोटल लिस्ट है 13, आप देख सकते हो इस प्रकार 2008 में रामलीला है। तो ये टोटल 13 अमूर्त विरासतें हैं यूनेस्को की लिस्ट में भारत की। अगला सवाल देखिए, पश्चिम बंगाल के किस क्रांतिकारी को 18 साल की उम्र में फांसी दी गई थी? खुदीराम बोस हैं, उन्हें 11 अगस्त 1908 को जब उनकी उम्र 18 वर्ष थी, ये पश्चिम बंगाल के इस क्रांतिकारी थे, इनको फांसी दी गई थी और उन्होंने 18 साल की उम्र में खुदीराम बोस गीता हाथ में लेकर खुशी-खुशी फांसी पर चढ़ गए थे। Which is the world wide system of computer, ये ऑप्शन दिए गए थे तो इंटरनेट करेक्ट हो जाएगा। The internet is a global system of interconnected computer network. प्रधानमंत्री आशा योजना किन के लिए है? तो प्रधानमंत्री आशा योजना का मतलब क्या हुआ, ये आपके हो जाएगा अन्नदाता आय संरक्षण अभियान, मतलब अन्नदाता किसानों के लिए है, किसानों की आय को दोगुनी करने के लिए एक योजना है जिसमें फसल का उचित मूल्य दिलाने का इसका उद्देश्य है। तो ये योजना का आपको पूछा है। ऐसा कौन सा राज्य है जहां एक ही रोड पर चर्च, मस्जिद और मंदिर है? एग्जैक्ट क्या सवाल था, जिन भी कैंडिडेट को आंसर पता है वो भी बता देना। नागरिकता संशोधन एक्ट किस आर्टिकल अधिनियम में, किस एक्ट में संशोधन किया गया है? तो ये अमेंड हुआ है, सिटीजन एक्ट है, सिटीजनशिप एक्ट 1955 में संशोधन किया गया है नागरिकता अधिनियम 1955 में। और सी ए ए की बात करूं, ये अब की बार 2019 में कब पास हुआ है? तो 11 दिसंबर 2019 को। अगले सवाल की ओर मूव करते हैं। अल्फोंसो या फिर कहें कि अफोंसो डी अल्बुकर्क, इन्होंने गोवा पर कब्जा कब किया था? तो अफोंसो डी अल्बुकर्क ने दिसंबर 1510 में कब किया था? 1510 में गोवा पर कब्जा करने में ये सक्षम हुए और इस युद्ध को बैटल ऑफ गोवा कहा जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर एक बुक्स का और सवाल, जो सेकंड सवाल है कि figuring the joy of numbers पुस्तक के ऑथर कौन है? तो figuring the joy of numbers पुस्तक है, उनके ऑथर पूछा है तो ये हो जाएगा शकुंतला देवी। नेक्स्ट वन यहाँ पर बोबिली वीणा वाद्य यंत्र कहाँ का है? तो बोबिली वीणा जो वाद्य यंत्र है ये आंध्र प्रदेश का है और आंध्र प्रदेश में ये इन्वेंट हुआ है बोबिली नामक जगह पर। ग्रामीण स्वच्छता मिशन कब शुरू किया गया है? तो ये जो केंद्रीय ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम है 1986 में हुआ था और स्वच्छ भारत अभियान है ये 2 अक्टूबर 2014 को हुआ है, जो फर्स्ट शिफ्ट में था आपकी। सत्य साईं बाबा कौन से राज्य से संबंधित हैं? आंध्र प्रदेश से संबंधित हैं। इनका जन्म आंध्र प्रदेश के पुट्टपर्ती गांव में 23 नवंबर 1926 को हुआ था। नेक्स्ट वन देखिए यहाँ पर एग्जैक्ट इससे क्या सवाल था नहीं बता पाए कैंडिडेट। कैंडिडेट ने ये मेरे को भेजा सिर्फ जो नॉक्टर्नल एनिमल्स हैं, ये एक मूवी है 2016 में आई थी, अमेरिकन मूवी है। तो इनके प्रोड्यूसर, राइटर और डायरेक्टर हैं वो टॉम फ्रॉड के द्वारा किया गया है। तो यही पूछा होगा तो टॉम फ्रॉड हो जाएगा, टॉम फोर्ड। ओके, विद्युत परिपथ में धारा की लिमिट किससे कंट्रोल की जाती है, इसमें भी आप कमेंट करके बताना क्या ऑप्शन थे। संविधान बनने के बाद संविधान सभा का कार्य आपको पूछा है, तो ये भी ऑप्शन पर क्या थे आप बता देना। संविधान सभा की अंतिम बैठक की बात करूं तो 24 जनवरी 1950 को हुई थी और उसी दिन संविधान सभा के डॉक्टर संविधान सभा के द्वारा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का प्रथम राष्ट्रपति चुना गया। 2022 में आयोजित होने वाले किस खेल का शुभंकर तीन रोबोट थ्री रोबोट चुना गया है, तो कौन सा स्पोर्ट है 2022 में जो कंडक्ट होगा और उसका जो मास्कट शुभंकर है वो थ्री रोबोट है। तो ये जो स्पोर्ट है इसका नाम है, ये हो जाएगा आपके 19वें एशियाई खेल, जो 3 अप्रैल 2020 को ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया ने हांगझाऊ चाइना में 19वें एशियाई खेल 2022 के लिए आधिकारिक शुभंकर तीन रोबोट का अनावरण किया है। तो ये एशियाई स्पोर्ट जो 2022 में होने वाले हैं। एक आपके सवाल था एम एस वर्ड में वाटरमार्क कौन से टैब में आता है, तो एम एस वर्ड 2007 की बात करें तो वाटरमार्क आपको मिलेगा पेज लेआउट टैब में, वहाँ पर पेज बैकग्राउंड ग्रुप है उसमें वाटरमार्क का ऑप्शन मिलता है। मधुमक्खी के काटने पर उसके इलाज के लिए मतलब जहर को मिटाने के लिए यहाँ पर पूछा है किसका उपयोग करेंगे आप, तो बेकिंग सोडा ऑप्शन था जो करेक्ट हो जाएगा। नेशनल हाईवे तीन किन राज्यों को कनेक्ट करता है, इस टाइप से था किन राज्यों से गुजरता है, या फिर नेशनल हाईवे तीन से रिगार्डिंग एक सवाल बता रहे स्टूडेंट, तो ये जो नेशनल हाईवे तीन है पंजाब में पाकिस्तान की सीमा पर स्थित अट्टारी से प्रारंभ होकर तो पंजाब हो जाएगा, हिमाचल प्रदेश हो जाएगा और लद्दाख हो जाएगा। पंजाब से यहाँ पर हिमाचल प्रदेश जाता है, फिर लद्दाख के लेह शहर में अंत होता है, लंबाई पाँच सौ छप्पन किलोमीटर। एमएसपी पर अगर कोई भी वस्तु नहीं खरीदता तो उसको कौन खरीदता है, तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे किसी को तो लेना होगा, तो वो गारंटी देते हैं गवर्नमेंट है, इनको खरीदेंगे। नेक्स्ट में यहाँ पर एक एग्जैक्ट क्या सवाल था, कुछ एग्जैक्ट सवाल नहीं मिले हैं। गंडक जैसा कोई प्लेस वहाँ सबसे ज़्यादा प्रवचन किसने दिया है, ये सवाल आप स्टूडेंट बता रहे हैं। और ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट में प्रथम रैंक है स्टेट के, तो ये महाराष्ट्र हो जाएगा आपके। एक सवाल स्टूडेंट बता रहे हैं कि अनु करके कोई हिल स्टेशन पूछा था कौन से स्टेट में है, तो ये हिल स्टेशन अस्पष्ट सवाल है, एग्जैक्ट नहीं बता पा रहे स्टूडेंट। विंटर ओलंपिक का भी एक सवाल था, वो भी नहीं पता है। डेट का फॉर्मेट पूछा था 2007 एक्सेल में। और एक सवाल था 2011 से 19 तक किस राज्य की शिशु जन्म दर सबसे ज़्यादा बढ़ी है, तो मैं बात करूं 2018 का डाटा ये कहता है कि बिहार में जन्म दर सबसे ज़्यादा 26.6 है, मध्य प्रदेश में शिशु मृत्यु दर सबसे ज़्यादा है। तो वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये काफ़ी टफ सवाल इसमें पूछे गए हैं, तो कम सवाल मिले हैं, आंसर भी नहीं मिल पा रहे हैं काफ़ी सवाल के। और मिलते हैं जो थर्ड सेट का वीडियो आएगा, मैं कोशिश करूँगा सुबह तक डाल दूँगा। धन्यवाद।